आपका फिर से स्वागत है मैं आज आपको बताने वाला हूँ chronic fatigue syndrome ऐसे एक बिमारी कि जिसके बारे में लोगों को जानकारी है नहीं मगर लोग सफर कर रहे हैं उनको problem है इसमें होता क्या है कि उसमें ठकान आती और छे महने से ठकान बिना वज़े किया कोई वज़े नहीं है कोई कामकाश नहीं किया कोई मेहनत नहीं किया हुआ है या कोई श्रम नहीं किया है उसके बाद में ठकान है और छे महने से जादा ठकान है तो हम बूलते कि नहीं उसको chronic fatigue syndrome है यह 20 से 40 साल के उमर में ज्यादा होती दिखाई देती हैं महिलाओं में ज्यादा है और एक से 10 मतलब एक हजार अबादी में एक से 10 लोगों को विना काम करने से फाइदा नहीं होता और काम काश करने में उससे बाधा आती तो यह उसके प्रमुक लक्षन है और अभी मैं आपको बताने माला हूँ आठ लक्षन और आठ में से चार प्रेजेंट है तो फिर वो उसका डाइगनोसिस पक्का होता है और आठ में से चार कुंसे कुंसे तो मैं आपको आठ गिनाता हूँ बुल जाना भूला कड़ पना बिच-बिच में और काम में मन केंड्रीत नहीं होना कि लक्ष बिचलीत हो जाता है नंबर अक नंबर 2 गले की खराश नंबर 3 दर्द देने वाली lymph nodes लिंफ nodes रही थे न अपने नोडस लिंफ nodes तो वो lymph nodes में दर्द होते रहता है number 4 mass spectrum में दर्द muscles muscular pain होते रहता है number 5 जोडो में दर्द number 6 सरदर्द number 7 नीन के बाद में जोशिला महसुस नहीं करना, या ताज्रे महसुस नहीं करना, ऊट्रा महसुस नहीं करना, नमबर आठ बहुत श्रम करने के बाद में 24 घंटे से भी जादा उसको ठेकान आ रही मतलब श्रम क्या हुआ है तो 24 घंटे में थकान निकलना चाहिए 24 घंटे से भी ज्यादा थकान आती रहती है 24 घंटे के बाद में तो हम समझते कि ने इसका chronic fatigue syndrome है तो इसका करना क्या है थकान है उत्सा नहीं है कामकाश करन में मजा नहीं आ रही लक्षक इंद्रित नहीं हो रहा कामकाश में बाधाय आ रही है और छे मेने से चालू है इसका कोई पक्का यलाज ऐसा नहीं है कि उसकी दवा दीजे उसका इलाज हो गया इसके साथ में दिप्रेशन असोसियेटड है तो में एंटीडिप्रेशंट की गोलियाँ दवा यहां दे सकते हैं जिससे डिप्रेशन अच्छा हो सकता है मगर बागी समझो पैन है तो पेनकिलर अदे सकते कुछ समय तक मेन चीज जो है वो है कि इसको supportive जो है supportive psychotherapy या हम उसको CBT मतलब cognitive behavior therapy या हम self hypnotherapy उसको सिखा थे उसमें क्या-क्या problems है जिन्दगी जिने में उसके बारे में चर्चा करते है और कुछ supportive antidepressant देते हैं तो उसमें फायदा होता है usually इसका जो है सब investigation करना जरूरी है क्योंकि ऐसा है कि हम कोई मतलब यह हमको देखना पड़ता है कि हम कोई physical problem से deal नहीं कर रहें तो उसका हम पूरा check-up कर लेते हैं शुगर मतलब diabetes है क्या शुगर बढ़ी हुई क्या ब्लेड प्रेशर बढ़ाया क्या बाकिया और कुछ सब पूरा scanning body का कर लेते हैं पूरी investigation जाच पड़ताल करने के बाद में जब सब रिपोर्ट नॉर्मल आते हैं तब हम बोलते कि नहीं और छे मेने से ज्यादा है तो बोलते chronic fatigue syndrome में तो यह इसका हिलाज होना जरूरी है और काफी सारे लोग हमारे आजुबाजो में रहते होंगे कि जिनको प्रॉबलम है मगर उनको मालूम है यह प्रॉबलम है यह बीमारी है जरूरी वीडियो आपके ग्रूप में शेयर करो फेस्बूक के वाट्साइप के लाइक होना है उसके पर क्लिक करो ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिक्शन आपको सबसे पहली बार आ जाएंगे हमारा जो मूटिव है वह है और मिशन हमारा है कि सबसके लिए मानसिक स्वास्त्य और जैसनमुक्त भारत इसमें आपका भी हाथ लग जाएगा थैंक्स फर व